नमस्कार, hello and welcome to NewsClick. मैं paranjoy guha thakurta. आज चर्चा का विषय है भारतवर्ष का अर्थव्यवस्था, भारतवर्ष का bank की क्या स्थिति है और आने वाले बजट में जो फरवरी का पहला दिन हमारा वित्त मंत्री nirmala sitharaman जी संसद में संसद में पेश करेंगे, उसमें बैंकिंग क्षेत्र के लिए क्या आ सकता है या नहीं आ सकता है। आज इस विषय के ऊपर मेरा साथ NewsClick का स्टूडियो में है अध्यापक डॉक्टर साहब रोहित चंद्रा। दिल्ली का आईआईटी, Indian Institute of Technology Delhi में पढ़ाते हैं। इससे पहले उन्होंने एक अमरीकी विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया का उनका एक संस्था है Centre for the Advanced Study of India, उनका वहाँ पे उनका रिसर्च कोऑर्डिनेटर थे। और आज इस विषय के ऊपर India's access to capital problem उनका एक लेख अभी अभी आए हैं, स्क्रोल में भी ये लेख दोबारा इन्होंने प्रकाश किया। तो रोहित जी धन्यवाद, आपने NewsClick के हमारे स्टूडियो में आए हैं, धन्यवाद। तो आपका लेख आपने जो शुरू किया, आपने कहा कि पिछले दस साल भारतवर्ष के जो बड़े-बड़े पूंजी हैं, पूंजीपति हैं, एकदम उथल चढ़ाव, ups and downs, a volatile decade for India's business community.
धन्यवाद पवन जी।
आपने आपका लेख ये शब्द ये यहाँ से शुरू किया और आपने कहा कि आर्थिक उदारीकरण के बाद पिछले तीस साल के बाद हम देख रहे किस तरह से हमारे देश के जो बड़े-बड़े कॉरपोरेट घराना कोई ऊपर जा रहे, कोई नीचे जा रहे और एक नया लोग आए हैं जो नए बड़े-बड़े पूंजीपति हैं और किस तरह से अलग-अलग क्षेत्र से अलग-अलग उद्योग में एक तरह से एक कैपिटल कंसंट्रेशन यानी कि पूंजी कुछ कम बड़े-बड़े संस्थाओं में आ रहे हैं और साथ-साथ जो MSMEs, medium, micro, small and medium enterprises, जो छोटे उद्योग है, जो लघु उद्योग है, जो मध्य, आ, मध्यम आ, उद्योग है, वो आहिस्ता आहिस्ता ये बड़े-बड़े संस्थाओं के ऊपर उनका निर्भरता ज़्यादा बढ़ गया। तो इस विषय के ऊपर आपने कहा जी, जो आर्थिक उदारीकरण के बाद सब लोग कह रहे हैं ये देश का अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा है, कंपटीशन बढ़ जाएगा, प्रतिद्वंद्विता बढ़ जाएगा, वो नहीं हुआ, कम हो गया। और जो बड़े-बड़े हमारे अर्थशास्त्री है जैसे शुम्पीटर है, बोलता है पूंजीवाद का एक आ, पूंजीवाद आगे बढ़ रहा है क्योंकि क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन, आप खराब करते हैं फिर नया नया बन जाता है। मगर आपका आपका कहना है ये एक क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन जो हुआ है ये देश का अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा नहीं हुआ। तो आप इस विषय के ऊपर NewsClick का दर्शक के लिए जरा समझा दीजिए, आप क्या कहने चाह रहे थे।
हम्म, नहीं धन्यवाद परांजय। अभी खास करके पिछले दस साल में ये देखने को मिला है कि जो बड़े बड़े बिजनेस हाउस हैं, पूंजीवादी लोग हैं, उन लोग का साइज़ काफ़ी बढ़ गया है। उसके साथ साथ जो सबसे बड़े नहीं, सबसे बड़े 10-20 बिजनेस हाउस के बाद जो बिजनेसेस हैं, खास खास करके जो रीजनल बिजनेसेस हैं, उन लोग का थोड़ा हालत ख़राब हो गया है। खास करके 2015 के बाद इंसॉल्वेंसी एंड bankruptcy कोड आने के बाद काफ़ी सारे बिजनेसेस का नहीं तो साइज़ छोटा हो गया है, उनका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है। और इसका कुछ कारण हम लोग के बैंकिंग सिस्टम में जो प्रॉब्लम है उससे संबंधित है। तो पिछले 10 साल में बिजनेसेस को पैसा कहाँ से मिलता है काफ़ी बदल गया है। और क्योंकि हमारे खास करके सामाजिक क्षेत्र के जो bank हैं उनका हालत ख़राब रहा है, एनपीए प्रॉब्लम रहा है, लोन्स का प्रॉब्लम रहा है।
एनपीए के मतलब अगर आप सरल भाषा में कहनी चाहेंगे, जो कर्ज लिया बैंकों से वापस नहीं दिया इन्होंने, और बड़े बड़े पूंजीपति, बड़े बड़े कंपनियां।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, तो इंटरेस्ट का बात यह है कि 2000 से 2015 के बीच में ये सामाजिक क्षेत्र के जो बैंकों थे, उद्योग, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सब एरिया में बहुत लोन दिए। स्टील हो, पावर हो, बिजली हो, ऊर्जा हो, कंस्ट्रक्शन हो। और 2015 के बाद खास करके ये काफ़ी सारे लोन में प्रॉब्लम होने लगा। जो जो भी लोग लोन लिए थे वापस नहीं दे पाए, उसके कारण सामाजिक क्षेत्र के बैंकों का हालत काफ़ी ख़राब हो गया। भारत के अर्थशास्त्र का ज़्यादातर लोन सामाजिक क्षेत्र के bank से ही आता था। तो जब उन लोग का हालत ख़राब हुआ तो जो बिजनेसेस है वो उनको पैसा कहाँ से मिलेगा, ये थोड़ा मुश्किल है।
हाँ, मैं रोक रहा हूँ यहीं पर आपको।
हम्म।
आपने जो कहा और आपका लेख में आपने इस विषय के ऊपर विस्तार से कहा कि भारतवर्ष का जो सरकारी बैंकिंग सिस्टम था, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, जो बड़े बड़े बैंक्स थे, इनके ऊपर ये हमारे देश के बड़े बड़े कॉर्पोरेट घराना, बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स, बड़े बड़े पूंजीपति सब निर्भर करते थे। आज आप देख रहे हैं कि इन लोग भारतवर्ष का बैंकिंग का जो पूरा जो व्यवस्था है छोड़ के विदेश जा रहे हैं। बड़े बड़े बहुराष्ट्रीय संस्था जो है जो भारतवर्ष में, वो भी विदेश से इनका पूंजी आ रहे हैं। क्यों? क्यों को विदेश से क्यों पैसा ले रहे हैं? इसका क्यों कारण बहुत है। और इस विषय के ऊपर हम आपसे बात करेंगे कि आपने जो आईबीसी के बात किया, इंसॉल्वेंसी एंड bankruptcy कोड, जो हिंदी में थोड़ा जटिल है, भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता कोड या अधिनियम, तो इस विषय आईबीसीज के ऊपर कहेंगे, मगर सवाल यह है कि हमारे देश के बड़े बड़े कंपनियाँ आज जो कर्ज ले रहे हैं, लोन्स ले रहे हैं, भारतवर्ष का सरकारी bank से कम ले रहे और विदेश से ले रहे, इसका कारण क्या है बताइए।
एक दो कारण है। एक तो ये है कि ये ये कहना पड़ेगा कि राजनैतिक और सरकारी अधिकारियों का बैंकों के ऑपरेशंस में काफ़ी दखल हुआ। तो इसके कारण काफ़ी लोगों को लोन मिला जो कि नहीं तो सच में बिज़नेस नहीं करना चाहते थे या पैसा लेके भाग गए, ऐसा भी काफ़ी स्थिति रहा। और उसके कारण पब्लिक सेक्टर सामाजिक क्षेत्र बैंकों का इंडिपेंडेंस
स्वाधीनता,
हाँ, स्वाधीनता थोड़ा कम हो गया। अब अगर आपको public sector bank से लोन चाहिए तो कैसे मिलेगा, किससे बात कीजिएगा, ये थोड़ा हाँ।
कहीं राजनेता से बात करना पड़ेगा, कहीं हमारे सरकारी अफसर से बात करना पड़ता,
हम्म, तो इसके कारण लोन मिलना भी मुश्किल हो गया अनलेस कि आपके जानकार में आप लोग को जानते हैं ये सब सर्कल्स में। तो जब ये आईबीसी शुरू हुआ उसके बाद लोन देना बहुत कम हो गया सामाजिक क्षेत्र के बैंकों से। तो खास करके उद्योग और इंफ्रास्ट्रक्चर टाइप एरिया में अगर पिछले पाँच साल में देखिएगा तो लोन ग्रोथ ये सब एरिया में बहुत घट गया है। अब कुछ कुछ बिजनेस, खास करके जो बड़े बड़े बिजनेस हैं, जो दस बीस सबसे बड़े बिजनेस घराना है, उन लोग को अगर भारत से पैसा लेने की ज़रूरत है या बाहर की कंपनियों से पैसा लेने की ज़रूरत है तो कभी कभी ज़्यादा आसान है कि कोई बाहरी कंपनी से पैसा मिल जाए। अभी ग्लोबल स्थिति भी ऐसा है कि पैसा की कोई कमी तो है नहीं। अगर सॉवरेन वेल्थ फंड देखिएगा, पेंशन फंड देखिएगा, गूगल फेसबुक देखिएगा, सब भारत में निवेश करना चाहते हैं। तो अब अगर आपके पास ये निर्णय लेना है कि आप अंतर्राष्ट्रीय निवेश लीजिएगा या सरकारी bank से निवेश लीजिएगा, जहाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो they will prefer international capital.
आम, और ये ये एक मेजर कारण है। दूसरा ये है कि अब जो लोग भारतीय bank, सामाजिक क्षेत्र के bank से लोन लिए और अब ये insolvency and bankruptcy code IBC में के, में आ गए हैं, लग रहा है कि काफ़ी लोग अपना बिजनेस खो देंगे। और इस खौफ में बहुत लोग ऐसे हैं जो कि अब बहुत सारे जो बिजनेसेस ठीक ठाक कर रहे हैं, उन लोग को इस प्रॉब्लम में नहीं फंसने का मन है।
हाँ, मैं फिर आपको रोक रहा हूँ। आपका लेख में आपने इस विषय के ऊपर कहा कि एक तरह सरकार कह रहे हम लघु, छोटे, मध्यम उद्योगों को मदद करता है, क्योंकि इन लोगों ने नौकरी देते हैं लोग। मगर जो असलियत है, जो वास्तव है कि ये जो छोटे छोटे कंपनियां हैं, जो छोटे छोटे उद्योग है इनका स्थिति और भी गंभीर हो गया। हमने देखा एक के बाद एक घोटाला भी हो गया, जैसे I L F I L F S जो infrastructure leasing and financial services, और भी ऐसा है D H F L, Dewan housing finance limited, और और भी ऐसे। इसके साथ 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 बैंकों भी डूब गया।
हम्म।
आप देखा YES BANK का क्या स्थिति हो गया था, जिनका और प्रमोटर अभी भी जेल के अंदर है। तो और भी ऐसे आप देख रहे हैं, आपने जो अंग्रेजी में लिखा, comfortable in lending money primarily to large corporations, the gaping vacuum in access to capital left behind by the public sector banks has been partially but so far inadequately filled by smaller financial actors, cooperatives, regional banks, small finance banks, smaller NBFCs, non-banking financial companies, fintech startups, and other forms of informal finance. आपने कहा जो असंगठित क्षेत्र से ये छोटे उद्योग के लिए पैसा आ रहे, जो जो जैसे स्थानीय bank है, जो समवाय bank है, कोऑपरेटिव bank है, यहाँ से इन लोग पैसा ले रहे और इसमें इनका खतरा भी ज़्यादा है, और साथ साथ जो bank, जो बड़े बड़े bank है, वो बड़े संस्थाओं के दे। तो एक तरह से हम देख रहे हैं कि एक असंतुलन हो गया, एक इम्बैलेंस हो गया, और सरकार बड़े बड़े बात करते हैं कि हम मदद कर रहे हैं छोटे उद्योग को, एमएसएमईज को, मगर इन लोग आज इनके पास पूंजी नहीं है और इनका स्थिति अत्यंत गंभीर हो गया। और ये गंभीर होने के एक इसका गंभीर है इसीलिए नौकरी भी नहीं है। आप देख रहे हैं C M I, centre for monitoring Indian economy, कह रहे कि जिस हद में भारतवर्ष का बेरोजगारी बढ़ गया, पहले कभी नहीं बढ़ा था इतना। इस विषय के ऊपर और थोड़ा आप विस्तार से बात कीजिए।
हम्म तो थोड़ा ये पिछले 20-30 साल का सिस्टेमिक प्रॉब्लम रहा है कि जो सामाजिक सब बैंकों में ये प्रॉब्लम है, सिर्फ़ सामाजिक क्षेत्र में नहीं, कि लघु उद्योग और छोटे व्यापारी लोग को लोन देने में उनको बहुत मुश्किल होता है। अगर आप 100 करोड़ एक कंपनी को लोन दे सकते हैं या 100 एक करोड़ का 100 लोन दे सकते हैं तो उन्हें हमेशा यही प्रेफर करते हैं कि एक बड़ा लोन दें कोई एक ऐसे कंपनी को जिसका रेपुटेशन अच्छा है, जो जाना माना कंपनी है। तो अक्सर अब कोई खास करके 2000 और 2015 के बीच में अगर आप कोई बड़े कंपनी थे और आपको public sector bank से लोन चाहिए था तो बहुत आसानी से मिल जाता था। अब आप अगर लघु उद्योग हैं या छोटे व्यापारी हैं और आप लोन के लिए जाइएगा तो अब कितना पेपर वर्क आपको बढ़, बढ़ करना पड़ता है।
हजारों फॉर्म भरना पड़ेगा आपको।
हाँ हाँ मतलब बहुत बहुत लंबा प्रोसेस रहता है। और क्योंकि जो एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट रहता है लोन का वो काफ़ी हाई रहता है तो कम लोन देना लेकिन बड़ा बड़ा लोन देने का थोड़ा प्रेफरेंस रहता है, वो एक सिस्टमिक प्रॉब्लम रहा है हमारे बैंकिंग क्षेत्र में।
Um, दूसरा प्रॉब्लम ये रहा है कि जो ब्रांच लेवल कल्चर था एक ज़माने में, वो काफ़ी बिगड़ गया है इसके कारण और और सब कारण भी। तो अब अब देखिएगा जब नेशनलाइजेशन हुआ था bank सब का उन्नीस सौ उनहत्तर में, तो उसका पूरा मकसद यही था कि अब हाँ।
हाँ सरकारीकरण का मकसद ये था कि हम छोटे उद्योग को देंगे, हम कृषक को देंगे, हम कृषि क्षेत्र में देंगे।
बिल्कुल। हम्म।
आज पूरा माहौल बदल गया, पूरा जो एकदम जो अर्थव्यवस्था बदल गया बिल्कुल।
बिल्कुल।
मैं, मैं मेरा एक और सवाल आपसे है, जैसे आपने कहा ये आईबीसी के बारे में, जो भारतीय जो इंडियन इंसॉल्वेंसी एंड bankruptcy को, जो भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता जो जो कोड है या अधिनियम है, हम देख रहे हैं बैंकों ने हेयर कट लेते, मतलब इतना पैसा हमें बाकी था, इस ये हमने कर्ज दिया, इसके ऊपर हमने कर्ज तो एक तरह से माफ़ी कराए, उसके ऊपर जो ब्याज भी है वो भी बढ़ गया, तो एक एक जगह में नब्बे फीसदी पचानवे फीसदी बहुत पैसा bank बोली हमें नहीं चाहिए। और हम देख रहे हैं साथ साथ जो हम कहेंगे राइट ऑफ्स बढ़ गया, पिछले पाँच छः साल में ज़बरदस्त बढ़ गया। एक समय एनपीएस की बात आप करेंगे, एनपीएस के मतलब जो कर्ज bank से लोग बड़े बड़े उद्योग ने लिया और वापस नहीं दिया, दस लाख करोड़, मतलब भारतवर्ष का जो जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद है, अगर वो 200 लाख करोड़ के आसपास है तो 10 लाख करोड़, यानी कि इतना बढ़ गया था। और ये पूरा जो सिस्टम है इंसॉल्वेंसी एंड bankruptcy, आपने कहा इसको सारे इन लोग मैनिपुलेट कर, सबवर्ट कर रहे हैं। इस विषय के ऊपर आप थोड़ा बहुत और कुछ कहिए।
हाँ, तो ये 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 हेयर कट वाले मामले में एक बात मैं कहना चाहूँगा कि हेयर कट लेना कोई ख़राब बात नहीं है। जब अब किस कि, किस पैमाने पे हो उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है, लेकिन हेयर कट लेना bank के टूल किट में एक ऑप्शन रहता है। अब अगर कोई आप ऐसे बिजनेस को लोन दिए हैं और वो लोग पूरा वापस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उन लोग का टर्म बढ़ाइए, थोड़ा हेयर कट लीजिए। ये मतलब हर bank करती है पूरी दुनिया में, ये कोई नई बात नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि अब हेयर कट किसको मिलता है और कितना मिलता है, और अक्सर ये जो बड़े उद्योगपति लोग हैं उन्हीं लोग को ज़्यादा मिला है ये सब केस में, तो वो थोड़ा प्रॉब्लम है। um, ये आईबीसी में जो bank में काम करते हैं उनके साइकोलॉजी थोड़ा समझने लायक है। हाँ, हाँ।
अब, अब आपने बिल्कुल ठीक कहा, मैं मैं आपको रोक रहा हूँ।
हम्म,
Beleaguered by a spate of arrests and convictions of their banking colleagues and the relative impunity of senior management and errant borrowers, many mid-level managers in public sector banks would rather send their businesses to the IBC than engage in consumer lending or avoid industrial lending. या इन्होंने डरे हुए हैं कि हम एक bank का शाखा में एक मध्य स्तर में हम एक मैनेजर है, हम क्यों खतरे में जाएँ? हम देख रहे कुछ लोगों को जेल के अंदर डाल दिया, कुछ लोग को गिरफ्तार कर दिया, तो प्ले सेफ, हम हम कर्ज किसी को नहीं देंगे। तो एक तरह से इसका एक असर पड़ता है पूरा अर्थव्यवस्था के ऊपर।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं तो ये यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि अभी जो पाँच सात साल पहले जो पॉलिसी पैरालिसिस कहते थे ना पूरे ब्यूरोक्रेसी में, वो थोड़ा bank में अभी फैल गया है कि मतलब ये बात मानना पड़ेगा कि बैंकों में काफ़ी कुछ पकड़ाया गया है, लेकिन किसको सज़ा मिलती है उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। और जब कोई मिड लेवल जीएम या कोई ब्रांच मैनेजर को रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा जाता है और सीनियर मैनेजमेंट में कोई नहीं जाता है, तो फिर वो जो लोग bank में काम करते हैं उनका इंसेंटिव भी काफ़ी बदल जाता है कि नौकरी बचा के रखें, निजीकरण से बचे, यही सब ज़्यादा दिमाग में चलता है। अब नया लोन दे बिजनेस के लिए, बिजनेस के लिए, अर्थव्यवस्था के फेवर में ये सब और लोन देना, ये सब उतना इम्पोर्टेंट नहीं रहता है। तो अगर आप अभी कोई खास करके सामाजिक क्षेत्र के bank में मिड लेवल मैनेजर हैं, तो कहीं ज़्यादा आसान है कि लोग को आप लोन दें या ईएमआई पे कुछ खरीदने के लिए लोन दे दीजिए, घर के लिए लोन दे दीजिए, क्रेडिट कार्ड बेचिए, ये सब टाइप चीज़ कहीं ज़्यादा आसान हो गया है। अगर आप लघु उद्योग या कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए लोन देंगे तो उसमें एक दो की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि मे बी सक्सेसफुल नहीं होगा और फिर उसमें जो प्रॉब्लम होगा, लेकिन दूसरा कि अगर फिर सीबीआई, सीवीसी, सीएजी आपके पीछे पड़ गए तो फिर आपका ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगा।
अच्छा, नहीं आपने जैसे कहा आज ये बहुत एक जटिल एक अर्थव्यवस्था है, कॉम्प्लिकेटेड इकोसिस्टम, तो इसमें संशोधन लाना, रिफॉर्म्स लाना आसान काम नहीं है। तो इसलिए आप ऐसा कर रहे हैं कि आप सरकारी bank को भूल ही जाइए, bypass the PSBs, the public sector banks, और आप चले जाइए। आपने इनको उल्लेख भी किया, FAANG, Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google, ये बड़े बड़े संस्था के पास इनके तो बहुत पूंजी है, ये भारतवर्ष में निवेश करने चाहते हैं तो इनके पास चले जाइए, या आईपीओस कीजिए, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स कीजिए। आप देख रहे हैं किस तरह से शेयर बाजार में कितना इसका वैल्यूएशन बढ़ गया, अर्थव्यवस्था खराब हो गया, मगर शेयर बाजार बढ़ रहे।
एक से
और जैसे आपने कहा, अमीर और गरीब के बीच जो दुराई है, जो असंतुलन है, ये भी बढ़ गया। इनइक्वालिटी आज भारतवर्ष में जो ऑक्सफैम का रिपोर्ट भी आया है इस विषय के ऊपर। तो मेरा सवाल है कि इस स्थिति में आज क्या आप देख रहे हैं कि अर्थव्यवस्था में और भी ये एक इनइक्वालिटी बढ़ेगा, असंतुलन हो जाता है, इम्बैलेंसेस, दी दी सॉर्ट ऑफ जो अमीर और गरीब के बीच जो दुरा है, ये बढ़ने का और भी संभावना है।
खास करके बिज़नेस पर्सपेक्टिव से मुझे लगता है कि पिछले तीस साल से हर सरकार जो सरकार बनाती है हमेशा एमएसएमई की बातचीत करती है तो ये और खास करके कोविड के बाद तो फ़िस्कल स्टिमुलस में एमएसएमई पैकेज और ये सब उसमें खूब आया था। प्रॉब्लम ये है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स के द्वारा ये पैसा लघु उद्योग को पहुंचाना बहुत मुश्किल काम है। तो अभी जो आप असंतुलन या इनइक्वालिटी का बात कर रहे हैं मतलब वो सिर्फ़ इंडिविजुअल लेवल पे नहीं है, कंपनी लेवल पे भी काफ़ी गंभीर है। और ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जैसे सिडबी, नबार्ड, ये सब type हाँ हाँ
Small Industries Development Bank of India, National Bank for Agriculture and Rural Development, जो भारतीय रिजर्व bank का एक शाखा है एक तरह से।
बिल्कुल। हाँ तो ये सब छोटे छोटे एनबीएफसी हैं जो कि उनका काम ही यह है कि लघु उद्योग या एग्रीकल्चर में लोन दें। अब ये सब संस्था को उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया गया है।
अच्छा। आपने कहा कि ये one of the most problematic consequences of this transition has been the erosion of regional and local lending practices, यानी कि स्थानीय इलाका में आप जो लोगों को, छोटे लोग लोगों को, व्यक्तिगत लोगों को, छोटे कंपनियाँ को, लघु उद्योग को आप जिस तरह से कर्ज देते हैं, इसमें एक बदलाव आ गया। आपने कहा कि पूरा अगर मार्च 2020 का आंकड़ा अगर दिखाई गया, भारतवर्ष का, भारत सरकार का आंकड़ा, 10 जिला पूरा भारतवर्ष में जहाँ पे साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा जिला है, सिर्फ 10 जिला में, ये बड़े बड़े शहरी इलाका है, आधा से ज़्यादा चौवन फीसदी पूरा जो कर्ज हमारे बैंकिंग सिस्टम, जो हमारे bank को दिया, ये 10 जिला में। एक तरह से जो आपने कहा Concentration ऑफ लेंडिंग प्रैक्टिसेस, कि हम देख रहे हैं कि कुछ इलाकों में लोगों को कर्ज मिल रहा है, संस्थाओं को कर्ज मिल रहा है, और बाकी जगह में कुछ भी नहीं मिल रहा है लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी मान लीजिए कि आप कोई टीयर टू टीयर थ्री शहर में आप मिठाई का दुकान खोलना चाहते हैं या बाटा का फ्रेंचाइज खोलना चाहते हैं, कुछ इस टाइप का, तो ये सब जगह लोन मिलना, कर्ज मिलना काफ़ी मुश्किल हो गया है। um, सब लोग को मन है कि जो बड़े बिजनेसमैन है कोई डिस्ट्रिक्ट में या कोई अर्बन इलाका में, उन्हीं लोग को ज़्यादा लोन दिया जाए। तो अक्सर होता क्या है कि आप bank ब्रांच खोल दीजिएगा कोई छोटे डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ डिपॉजिट लीजिएगा, लेकिन वहाँ लोन उतना नहीं दीजिएगा, या आप लोन जो दीजिएगा ज़्यादा कंजम्पशन के लिए होगा कि आपको स्कूटर खरीदना है, घर खरीदना है, वॉशिंग मशीन खरीदना है, वो सब टाइप चीज़ के लिए। लेकिन लघु उद्योग के लिए आप कम लोन दीजिएगा। ये आंकड़ा सब में साफ साफ दिखता है आरबीआई के आंकड़ा में। तो ये अगर आपको स्थानीय डेवलपमेंट चाहिए तो ये बदलना पड़ेगा।
ये ये विकास के लिए आप कह रहे हैं कि हाँ और एक तरह से हमारे जो संघीय ढांचा है द द फेडरल स्ट्रक्चर इसके ऊपर भी एक असर पड़ रहा है।
हम्म, हाँ स्थानीय विकास
देखिए मई 2020 में हमारा माननीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman जी ने कहा कि बहुत बड़ा एक 20 लाख करोड़ का एक आर्थिक एक तरह से एक पैकेज तैयार किया। फिर बाद बाद में जब लोग बारीकी से देखा तो इसमें सिर्फ 2 लाख करोड़ ही नया था और बाकी पुराना। मगर आप कह रहे थे लोगों की हाँ हमारे जीडीपी, हमारा सकल घरेलू उत्पाद का हम दस फीसदी, ये नया रिलीफ पैकेज या सुधार के लिए एक पैकेज, मगर इसमें नया था जैसे मैंने कहा सिर्फ 2 लाख करोड़। और बार बार लोग सीतारामन जी कहा कि हम कर्ज देने के लिए तैयार हैं, हम हम ब्याज दर कम कर देंगे, हम आसान से कर्ज देंगे। मगर हम देखा कि अर्थव्यवस्था में सुधार नहीं आया। भारत सरकार का आंकड़ा के ऊपर बहुत सारे प्रश्न चिन्ह हैं, मगर आंकड़ा भी अगर आप देखेंगे, पहला बार भारतवर्ष के इतिहास में हमने देखा किस तरह से कोविड के बाद हमारा रिसेशन, हमारे इकोनॉमिक सिचुएशन पहले अप्रैल में, जून में लगभग 24 फीसदी, फिर जुलाई, अगस्त, सितंबर 2020 में और भी 12 फीसदी कम हो गया। ये भारतवर्ष के इतिहास में कभी नहीं हुआ। जो अमेरिकी लोग कहते हैं technical recession, negative growth for two successive quarters, कि दो तिमाही में आपका अर्थव्यवस्था कम हो गया। तो मेरा सवाल अभी है कि पहला फरवरी में सीतारामन जी बजट पेश करेंगे, आप क्या आशावादी हैं? ये बैंकिंग क्षेत्र का नज़रिया से अगर आप देखेंगे क्या आने वाले हैं? आप, आप क्या लग रहा है क्या करेंगे बैंकों के लिए? और भी उनका पूंजी बढ़ा देंगे जो क्या कहते हैं रिकैपिटलाइजेशन ऑफ bank, या क्या होने वाले हैं? आपका क्या उम्मीद है?
एक बात मुझे लगता है कि कहना चाहिए कि ये सामाजिक क्षेत्र के bank काफ़ी सुधरे हैं पिछले पाँच साल में। पाँच साल पहले काफ़ी हालत ख़राब था, ये एनपीए लेवल घट रहा है। तो अभी जो कहा गया है उसमें लगता नहीं है कि कुछ सामाजिक क्षेत्र के bank का पूंजीकरण फिर से किया जाएगा बजट से, रिकैपिटलाइजेशन लगता नहीं है। um, और उन लोग का डिपॉजिट ग्रोथ तो ठीक ठाक चल ही रहा है, तो कितना ज़रूरत है नहीं ज़रूरत है वो वो भी थोड़ा सोचना चाहिए।
डिपॉजिट ग्रोथ क्या बढ़ेगा इस गति से? क्योंकि लोगों, आपने ब्याज दर कम कर दिया,
हाँ, तो वो
आपने इंटरेस्ट रेट कम हो गया, जो एक साधारण व्यक्ति है वो कह रहे हैं हम bank के खाता में क्यों पैसे रखें, जिस रफ्तार से हमारे मुद्रास्फीति हो रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो हमारा कोई फायदा ही नहीं हो रहा है।
नहीं, वो वो, वो भी बात सही है, लेकिन हम्म नहीं तो मुझे लगता है कि काफ़ी लोग मतलब अभी सबसे अट्रैक्टिव ऑप्शन है कि आप फिक्स्ड डिपॉजिट से निकालिए और शेयर बाज़ार में डालिए।
फिक्स डिपॉजिट्स में अगर आप रखेंगे।
पिछले एक हफ़्ता में जो शेयर बाज़ार में मारा मारी हुआ है उसके बाद देखे हाँ।
तो एक दिन आप ऊपर जा रहे हैं तो तो अभी भी शेयर बाज़ार क्या जुआरी का अड्डा हो गया कि आप किस दिन ऊपर जाएगा किस दिन नीचे गिरेगा, साधारण व्यक्ति को भी मालूम ही नहीं है ना।
हाँ। और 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 फिक्स्ड डिपॉजिट में लोग का बहुत विश्वास है, ये कहना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि डिपॉजिट ग्रोथ तो वहाँ धीरे धीरे बढ़ते जाएगा। अब किस तरह के bank में होगा, निजी क्षेत्र के bank में होगा या सामाजिक क्षेत्र के bank में होगा, ये बैलेंस थोड़ा बदल रहा है कि प्राइवेट bank सब काफ़ी बढ़ रहे हैं सामाजिक क्षेत्र के bank की तुलना में। um, दूसरा मुझे लगता है कि अभी बहुत ज़ोर खास करके पिछले पाँच साल में ये स्टार्टअप्स में बहुत तो पिछले पाँच साल में ये स्टार्टअप्स को में पैसा डालना ज़्यादा आसान करने का बहुत सारा नीति सब पास किया गया है। मुझे लगता है कि बजट में हो सकता है कि ऐसा कुछ मतलब स्टार्टअप प्रमोटिंग अनाउंसमेंट्स ज़्यादा किया जाए। और मुझे ज़्यादा कुछ नहीं मालूम है कि सामाजिक क्षेत्र में क्या होगा, लेकिन अभी दो तरह के तो एक तो स्टार्टअप्स हुआ और एक जो लघु उद्योग और साधारण व्यापारी हैं वो लोग।
चलिए चलिए चलिए।
अभी स्टार्टअप्स को अंतर्राष्ट्रीय निवेश में पैसा मिलना ज़्यादा आसान हो गया है बनिस्बत की बाकी लोगों को। तो उसको फैसिलिटेट करने के लिए अब कुछ बजटरी मेजर्स हो सकता है कि वो लोग पास करें।
धन्यवाद रोहित जी, आपने भारतवर्ष का बैंकिंग क्षेत्र, सरकारी बैंकिंग क्षेत्र का क्या संकट है, इस विषय के ऊपर आपने इसे विश्लेषण किया हमारे NewsClick का दर्शक के लिए। और समय बताएँगे कि निर्मला जी पहला फरवरी क्या घोषणा करेंगे या नहीं करेंगे। आपने इस विषय के ऊपर हम देख लेंगे क्या होगा कि नहीं। शायद ये जो संकट के बात आपने किया आज, ये इतना आसान से ख़त्म नहीं होगा। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।
धन्यवाद परंजय।
आप सुन रहे थे भारतवर्ष का अर्थव्यवस्था, भारत भारतवर्ष का जो बैंकिंग क्षेत्र, भारतवर्ष का जो सरकारी बैंकिंग क्षेत्र, इस विषय के ऊपर मेरे साथ बात कर रहे थे अध्यापक रोहित चंद्रा जी। आप देखते रहिए NewsClick, सब्सक्राइब कीजिए चैनल में, आप शेयर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।